हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर Pranay kumar और आज के इस Video में हम लोग वॉइस के ऑब्जेक्टिव को डील करेंगे। जो ऑब्जेक्टिव पहले मैंने आपका थ्योरी लिया था उसी थ्योरी से बेस्ड होगा। यानी कि आज हमको बस क्या करना है, समझना है कि कैसे किसका प्रयोग करें। अगर इसको आप समझ गए तो समझ जाइए कि आप वॉइस को समझ जाएंगे इसके ऑब्जेक्टिव को बनाने के लिए। तो चलिए आइए आज स्टार्ट करते हैं। पहले प्रश्न को देखिए तो कह रहा है शिवा गाइड्स मी। अब आपको मैंने कहा था कि आपको पहले पहचानना है कि टेंस क्या है। जैसे ही we one या फिर वी फाइव हो तो वो किसका हो जाएगा, वो होगा प्रेजेंट का। तो प्रेजेंट के लिए हेल्पिंग वर्ब किसका प्रयोग करते हैं, इज, एम और आर का। तो इज एम आर का प्रयोग करते हैं। उससे पहले आपको और भी एक चीज़ देखना होगा। क्या मैंने आपको बताया था कि Active voice में तो जैसे टेंस होता है वैसे ही होता है, लेकिन passive voice में क्या होता है, इसमें हेल्पिंग वर्ब तो आता ही आता है और वर्ब का तीसरा रूप आता है, ठीक है, और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनता है। ये वाला ध्यान रखेंगे। तो गाइड्स, तो इज एम आर लगेगा। मी अगर सब्जेक्ट बन जाएगा तो आई तो सब जगह आया हुआ है, आई के साथ लगाते हैं एम, और यहाँ पर प्रेजेंट है तो इज एम आर देखना होगा, तो आई के साथ एम कहाँ पे लगा हुआ है ये देखना होगा। यहाँ पर भी एम है, यहाँ पर भी एम लगा है। अब क्या अंतर है, अब देखिए कि सीधा इज एम आर दिया हेल्पिंग वर्ब और यहाँ पर क्या लगा दिया भी थ्री, तो ये वाला सही होगा। ये बीइंग इसलिए गलत हुआ क्योंकि यहाँ पर ये भी फोर है, और क्या यहाँ पर कोई भी फोर वाला बात हो रहा है, यहाँ पर तो सीधा सिंपल भी फाइव है, एक ही हमारा वर्ब है, तब तो हमें इसी रूल को फॉलो करना पड़ेगा, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा। I am guided by Shiva. Next question की तरफ आए तो कह रहा है I am playing cricket. अब यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि यहाँ पर पहले से ही हेल्पिंग वर्ब है और यहाँ पर वर्ब का चौथा रूप है। दूसरी बात कि ये क्या है, आपको पता करना है कि किसका है, तो सबसे पहले ये पता कर लिया हमने कि ये प्रेजेंट का है। प्रेजेंट का हेल्पिंग वर्ब इज, एम और आर तो होता ही है, लेकिन अगर Active voice में क्या हो, ये सभी, और याद रखिएगा Active से passive ही बनाना है, ठीक है, सारे वाक्य आएंगे Active से passive voice बनाने के लिए, सब में नहीं लिखा हुआ कि Active से passive करिए, ये सभी Active हैं, तो ठीक है। अब क्या करना है, भी फोर को दर्शाने के लिए हमको क्या लगाना पड़ता है, एक अतिरिक्त वर्ब, हेल्पिंग वर्ब क्या लगाना होता है, बीइंग लगाना पड़ता है, तब पता चलेगा कि ये भी फोर है इसमें। तो देखिए क्रिकेट हैड बीन, बीइंग लगा है, बीइंग लगा है, बीइंग लगा है, बीन लगा है, तो ये तो नहीं होगा, हटाइए। अब इस तीनों में कौन सा होगा, अब क्या है कि इज एम आर हमको लेना है क्योंकि यहाँ पर इज एम आर की चर्चा हो रही है, तो यही वाला वर्ब यहाँ उतरेगा। अब ये जो ऑब्जेक्ट था सब्जेक्ट बना, तो सब्जेक्ट के लिए इज लगाएं कि आर लगाएं कि एम लगाएं, इज लगाएं। तो देखिए cricket is being played by me. अब यहाँ प्लेड कैसे हुआ, हमेशा वर्ब का तीसरा रूप ही होता है।
चौथा जो यहाँ पर हुआ है इसी को दर्शाने के लिए बीइंग का प्रयोग हुआ, तो तीसरा तो रहता ही है, चौथा दर्शा दिया और हेल्पिंग वर्ब भी आ गया। अब यहाँ ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन चुका है, सब्जेक्ट क्या बन चुका है यहाँ पर, ऑब्जेक्ट बन चुका है, तो यहाँ पर तो है ही, तो ये वाला बी आंसर क्या होगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, तो नेक्स्ट भी वही कह रहा है, सब में वही कहेगा, सभी Active हैं, सभी को क्या बनाने हैं, आ, passive voice में चेंज करने हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, ही प्लेड मेनी गेम्स। अब प्लेड है, यहाँ तो हैव हैज नहीं लगा, यानी कि आपको सबसे पहले क्या खोजना है कि ये किसका है, पास्ट का है, और पास्ट का हेल्पिंग वर्ब क्या क्या होता है, वाज होता है और वर होता है। अब गेम्स, ठीक है, गेम्स है तो गेम्स कहाँ चले आएगा, आगे मेनी गेम्स। अब मेनी गेम्स, अब ये जो सिंगुलर है कि प्लूरल, प्लूरल है तो प्लूरल के लिए प्लूरल वर्ब लगाएंगे, तो वाज नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ पर अब ये सारे होंगे। अब देखिए यहाँ क्या नेगेटिव सेंटेंस ले रहा है, कुछ भी नेगेटिव नहीं है ना, तो ये नेगेटिव नॉट का भी प्रयोग यहाँ पर नहीं होगा, दो हट गया। अब ये दोनों बचा हुआ है। अब यहाँ देखिए, यहाँ हैड बीन का प्रयोग कर दिया है, जबकि हमने क्या कहा था कि सिर्फ हेल्पिंग वर्ब और क्या करना है, भी थ्री। हैड बीन का प्रयोग यहाँ पर तब करते जब यहाँ पर भी भी थ्री होता, बीन होता, कुछ होता, तब उसको बनाते, ठीक है। हैव हैज़ होता, हैड होता तो बनाते। यहाँ तो हमको पास्ट दर्शाना है, पास्ट वर्ब से दर्शा दिया और वर्ब का कौन सा रूप रख दिया, तीसरा रूप रख दिया, तो ये वाला जो है राइट आंसर हो जाएगा, many games were played by him. तो बस इतना ही आसान है। ये ही क्या बन जाता है, इधर आ जाता है तो ऑब्जेक्ट बन जाता है। मेनी गेम्स क्या हो गया, अभी ये कहलाएगा सब्जेक्ट, अभी ये कहलाएगा ऑब्जेक्ट। तो मुझे उम्मीद है कि समझ रहे होंगे आप लोग, ठीक है। वॉइस बहुत ज़्यादा भारी नहीं है। A child likes toy, a child likes toy. अब यहाँ पर ये जो लाइक्स है बी वन या फिर बी फाइव, जैसे ही देखा आपने तो ये क्या है, प्रेजेंट है, इसके साथ सीधा प्रेजेंट का हेल्पिंग वर्ब लगाना है और भी थ्री लगाना है। तो ट्वाइज है, लेकिन या एक से अधिक खिलौने हैं, तो एक से अधिक खिलौने के लिए क्या लगाएंगे, आर का प्रयोग होगा प्लूरल वर्ब का। ये तो होगा नहीं क्योंकि अभी हैव हैज़ वाली कोई बात हो नहीं रही है, यहाँ पर तो सीधा सीधी क्या है, बी फाइव है, तो हमको सीधा सीधी लेना है, ट्वाइज को इधर कर देना है, आर लगा देना है, लाइक्ड बाय चाइल्ड। तो ये वाला क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये सभी क्या होंगे, गलत हो जाएंगे। ये एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, इधर जो सब्जेक्ट होता है और जो ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाता है, सब्जेक्ट क्या बन जाता है, ऑब्जेक्ट बन जाता है। वर्ब का हमेशा कैसा रूप होता है, तीसरा रूप होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट कहता है कि I have not टेस्टेड द फूड, अब यहाँ पर हैव पहले से है और टेस्टेड यहाँ पर क्या है, भी थ्री, तो भी थ्री तो सब में रहता ही है, ठीक है, यानी कि passive voice में तो वर्ब का तीसरा रूप रहता ही है। तो हैव को कौन दर्शाएगा, हैव को दर्शाने के लिए एक अतिरिक्त भी थ्री हमको लेना पड़ेगा, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, बीन। इस बीन को लेना पड़ेगा। तो फूड तो इधर आ जाएगा, फूड हैव लगा दिया। अब दूसरा बात अब याद रखिए कि फूड सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ सिंगुलर लगाएंगे यानी हैज़ होगा, हैव नहीं होगा। तो ये वाला क्या हो गया, पहले ही गलत हो गया। अब यहाँ है, यहाँ है, नॉट टेस्टेड द फूड यहाँ पर लिखा हुआ है। अब जाहिर सी बात है कि इस दोनों में कोई होगा, the food has not tested by me तो ठीक तो है, लेकिन ये जो यहाँ पर लगा हुआ है हैज़, ठीक है, यही हैज़ तो यहाँ पर था भी थ्री, यहाँ पर भी थ्री कौन दर्शाएगा, तो यहाँ पर दर्शाने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, यही मैंने यहाँ पर बताया था कि यहाँ पर ये भी थ्री आया और ये वाला तो भी थ्री सब में होता ही है, इसीलिए बीन का यहाँ पर प्रयोग करेंगे और टेस्टेड वैसे ही रह जाएगा, बाय मी ऑब्जेक्ट के रूप में बन जाएगा। नन का भी ऑप्शन दिया है लेकिन नन तो होगा नहीं, राइट आंसर कौन सा होगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आए तो कह रहा है he did not ring the bell. He did not यानी कि डिड नॉट जैसे ही देखा हमने तो ये क्या हो गया हमारा पास्ट का है। तो पास्ट हमने जैसे ही देखा तो पास्ट में वाज लगा सकते हैं या फिर वर लगा सकते हैं, ठीक है। और नॉट का भी प्रयोग है तो नॉट भी देखेंगे। तो द बेल आ गया यहाँ पे, वाज, अब इज नहीं होगा, ठीक है। अब हैज और हैज ये सब का भी प्रयोग क्या होगा, नहीं होगा, गलत हो गया, ठीक है, पहले ही काट दिया। ये चीज़ आपको ढूंढना है, सिंपल पास्ट है तो सिंपल वाला। The bell was not rung by, ये तो हमेशा भी थ्री होता ही है, हिम, तो राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आए तो कह रहा है I do not use soap, यानी कि मैं यूज नहीं करता हूँ सोप, यानी कि ये भी हमारा डू आ गया, भी इंडेफिनिट का हो गया, भी वन या भी फाइव हो, तो इसके लिए जो हेल्पिंग वर्ब होगा इज, एम और आर का प्रयोग करेंगे। अब सोप को इधर से लेकर आ गए, डिड पास्ट का क्यों होगा, हैज़ क्यों होगा, वाज क्यों होगा, ये सभी नहीं होंगे। तो soap is not used by me, right answer D हो जाएगा, राइट आंसर डी होगा, ठीक है। समझ रहे हैं वॉइस को कितना आसान तरीके से समझना है बस आपको। नेक्स्ट कह रहा है शिवा गाइड्स मी, शिवा मुझे गाइड करता है। तो अब क्या कह रहा है कि ये वाला लगता है फिर से आ गया गाइड्स मी, तो यहाँ पर ये क्या है हमारा बी फाइव है। बी फाइव के लिए हेल्पिंग वर्ब खोजना होगा इज, एम और आर। तो मी आगे आ जाएगा, तो आगे आएगा जैसे ही तो एम लगाएंगे, बीइंग का प्रयोग करेंगे नहीं क्योंकि यहाँ पर तो बी फोर का बात हो नहीं रहा, इसलिए ये नहीं होगा, राइट आंसर ए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आए तो I was making a plan. अब मैं क्या कर रहा हूँ, प्लान बना, अच्छा मैं प्लान बना रहा था। सबसे पहले यही खोजना है कि ये क्या है, पास्ट का है, और पास्ट का हेल्पिंग वर्ब वाज होता है और क्या होता है, वर होता है। साथ ही साथ भी फोर भी यहाँ पर दे दिया है। तो वर्ब का कोई भी रूप हो, पैसिव में हमेशा वर्ब का तीसरा रूप यूज करते हैं। कैसा रूप यूज करते हैं, हमेशा वर्ब का तीसरा रूप ही यूज करते हैं। तो वर्ब के तीसरे रूप को इस्तेमाल कर दें, चौथे को कौन दिखाएगा, तो चौथे को दिखाने के लिए वही आएगा बीइंग। तो अब खोजेंगे बीइंग इसमें कहाँ पे आया है, यहाँ पर भी है, यहाँ पे भी है। अब ये पास्ट है तो क्या इज लेगा, क्या नहीं लेगा ना, तो ये सारा तो गलत ही है ना, तो बीइंग है, हैव हैज़ भी दे दिया, पास्ट तो यहाँ पर है लेकिन मेड है, सिर्फ भी थ्री दिख रहा है, भी फोर भी एक होना चाहिए तब ना पता चलेगा कि कंटिन्यूअस का है। तो उसी भी फोर को दर्शाने के लिए यहाँ पर आया है बीइंग, लेकिन हेल्पिंग वर्ब कैसा आ गया है, प्रेजेंट का। तो हेल्पिंग वर्ब भी हमको वही रखना होगा जो Active Voice में है, और जो मेन वर्ब है उसका भी थ्री रखेंगे हम लोग, उसका कौन सा रूप रखेंगे, भी थ्री। और जो अतिरिक्त आ गया जैसे भी फोर आ गया तो भी फोर को दर्शाने के लिए यहाँ पर बीइंग का प्रयोग करेंगे। तो राइट आंसर कौन सा होगा, डी हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, and last question, please open the door. अब इसका क्या होगा, door should be opened, you are opened the door, you are requested to open the door, you are requested to open the door. याद रखिएगा अगर कुछ भी प्लीज से कह रहा हो कुछ करने के लिए तो आप ही को ना कहा जा रहा है, तो यू आएगा, सब्जेक्ट में क्या आएगा, यू आ जाएगा। और याद रखिएगा आपसे रिक्वेस्ट किया जा रहा है तो रिक्वेस्टेड टू होगा। अब आपको मैं बता दूं कि टू के बाद हमेशा भी वन का प्रयोग होता है, तो ये यहाँ पे भी थ्री क्या कर रहा है यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ रिक्वेस्टेड पहले से ही दिखा रहा है भी थ्री को पैसिव में। तो you are requested to open the door, यहाँ पर राइट आंसर डी हो जाएगा। तो ये था वॉइस का ऑब्जेक्टिव। मुझे उम्मीद है कि Video आपको पसंद आया होगा। Video आपके हेल्प में आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार Video देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। और भी अगर कोई पेड कोर्सेज की जानकारी आपको लेनी है जहां पर कि मैं आपको पढ़ाता हूं, अगर एलेवेंथ के कोई स्टूडेंट आपके नज़र में हैं तो उन्हें पेड कोर्स में ज्वाइन करवा सकते हैं, मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अन्य क्लास में।